पुर्वे दिल्ले पुलिस की ATS की टीम ने इंट्रेस्ट ओटो लिफ्टर वसीम गेंग का फांड अफोर्ड किया है पुलिस ने इस गेंग के तीन बदमाश को गिरफतार किया जिसके पास से चूरी की पंद्रो अलग सरी कार और एक बुलेच मोटर साइकल बरामत की है पुलिस के मताबिक वसीम गेंग ने दिल्ले अंसी आठ चूरी की वारदात को अंद्राम दे चुका है पुर्वे जुलाग टीसीपी दीपक यादव ने बताया कि ग्रफतार आरोपी की पहचान सतीश कुमार कुनाल यादव और रफिक उल्ला खान के रूप में हुई है इस टीम ने गाजिपूर डेली फारम सड़क पर ट्रैप लगाया और सतीश को ग्रफतार कर लिया गया वह वसीम गेंग का सदस्य है और चोरी की कार को यूपी के जोनपूर और चतिसकर के राइपूल ले जा कर भी इस्तिया करता था सतीश के पूस्ताष में उसके साथ ही कुनाल यादा वो रफीक उल्ला खार को ग्रफतार कर लिया गया इनके निशान देही पर अलगलग इलाके से चुराई गई 15 कार वे एक मोटर साइकल पर आमद हुई उस्ताष में पता चला है कि वसीम इस गेंग को मैरेट से उप्रीच करता है पांसान में इस गेंग ने 500 से ज़ादा कार चूरी की वारदात को अंजाम दे चुका है इस गेंग के सदस्ते इंचूरेंस कंपनी से डेमिज कार को असली कागसाद के साथ खरीद लेते थे और चुराई गई कार पर डेमिज कार का नमबर और चैचिस नमबर लगाकर उसे छोटी शहरों भी बेच्टिया करते थे इस टेली डिस्टिक की एंटी ओटो थैफ्ट स्कॉर्ड ने एक इंटरस्टेट ओटो लिफ्टर्स का गैंग बस्ट किया है और इस गैंग के तीन इंपोर्टेंट जो मेंबर्स हैं सतीश कुमार, कुनाल यादव और रजी कुला खान इनको अरेस्ट किया गया है ये जो गैंग है इनका मोडस ओपरेंडी इस तरह का रहता था कि ये पहले इंशुरेंस कंपनी और कुछ कार पोर्टल्स हैं वहां से टोटल लॉस और कैश लॉस वाले वहिकल्स खरीते थे और उनके डीटेल्स फिर चोरी के वहिकल्स के ऊपर वो डाल देते थे और इन वहीकल्स को फिर दिल्ली से बाहर कुछ रिमोट एरियास हैं वहाँ पर सेल किया जाता था यह ओक्रेशन लंबे समय चला और इसमें कई स्टेट्स में पुलिस टीम ने रेट किया और इसमें जो नकसल अफेक्टेट एरियास भी हैं जगदलपूर के वहाँ पर भी हमारी टीम के जो मेंबर्स हैं वो लोग गए और गाड़ियां रिकवर करके लाए इसमें टोटल हमने 15 लकशरी गाड़ियां जिसमें टोलेटा फॉर्चुनर, क्रेटा, ब्रेजा और विल्ड मोटर साइकल है इसको हमने रिकवर्ड भी है